Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित समस्त प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे कि RAS first grade, second grade, REET, Rajasthan police constable, SI, ग्राम सेवक, राजस्थान पटवारी एवं अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान कला संस्कृति की क्विज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी 35 क्विज है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों अपनी इसमें 36 नंबर की क्विज है। प्रत्येक क्विज के अंदर आपको 40 प्रश्न दिए जाते हैं जो आपकी परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण होते हैं। दोस्तों अगर आपने पिछली 35 क्विज अगर नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान कला संस्कृति क्विज के नाम से, तो आप वहाँ जाके ये सारी की सारी क्लासें हैं ये जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? असंगत कौन सा दे रखा है यहाँ पे? एक तरफ ग्रंथ है, दूसरी तरफ रचनाकार है। देखिए हरिपिंगल ग्रंथ के रचनाकार हैं कवि जोशी, बिल्कुल सही है। हाड़ी शतक ग्रंथ के रचनाकार हैं नाथू सिंह महियारिया, ठीक है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखिए दोस्तों प्रताप प्रकाश, ये दोस्तों यहाँ पे सदाशिव नागर है, ये गलत दे रखा है। दोस्तों सदाशिव नागर की पुस्तक का नाम है राज विनोद, ठीक है, इसलिए दोस्तों सी नंबर का ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे अपने को असंगत ही पूछा था। देखिए आगे, जयसिंह चरित्र पुस्तक के रचनाकार है पुंडरीक रत्नाकर, ये भी बिल्कुल सही है, तो C number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है सेकंड नंबर प्रश्न, देखिए दोस्तों, खिड़की से झांकता है चांद, खिड़की से झांकता है चांद कृति के रचयिता कौन है? तो दोस्तों इस कृति के रचयिता हैं वो कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दीप्ति कुलश्रेष्ठ। कौन है? Deepti Kulshreshtha, B number option right answer. Next है, निम्न में से कौन सी कृतियां राजस्थानी प्रेमाख्यान पर आधारित है? तो दोस्तों कौन सी कृतियां हैं वो राजस्थानी प्रेमाख्यान पर आधारित है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको ढोला मारू के बारे में पता होगा, ठीक है, ये भी दोस्तों प्रेम पर आधारित है। जेठवा उजली ये भी प्रेम पर आधारित है, और सेठी विजानंद, सॉरी सेणी विजानंद ये भी दोस्तों इसमें प्रेम पर आधारित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है, डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात कौन सी है? तो दोस्तों राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात है वो कौन सी है? सबको पता होना चाहिए दोस्तों, वो है मुणोत नैणसीरी ख्यात। कौन सी है? मुणोत नैणसीरी ख्यात राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात मानी जाती है। और ये दोस्तों प्रश्न है, ये बहुत ही अच्छा लेवल का प्रश्न है। नेक्स्ट है, आगे देखिए, मतीरारो भाणो, मतीरारो भारो बांधनो से क्या आशय है? तो दोस्तों मतीरारो भारो बांधनो से क्या आशय है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो है इसमें देखिए मूर्ख समूह को संगठित करने का असफल प्रयास करना, यानी कि दोस्तों अगर आपने देखा होगा कि मतीरा यानी कि तरबूज, तरबूज का कभी दोस्तों बारो नहीं बनता, ठीक है, अपन उसको बांध नहीं सकते दोस्तों, ठीक है, बारो जैसे झाड़ू होती है ना, जैसे पीछे से बनती है, ऐसे ऐसे दोस्तों अपन उसको बांध नहीं सकते। और ठीक उसी प्रकार ये इसका भी अर्थ यही है कि मूर्ख समूह को संगठित करने का प्रयास करना, असफल प्रयास करना, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A number option. Next question है, आगे देखिए, महाराणा कुंभा द्वारा रचित चार नाटकों में कीर्ति स्तंभ लेख के अनुसार किस भाषा का प्रयोग किया गया है? तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है महाराणा कुंभा के बारे में, और महाराणा कुंभा द्वारा रचित चार नाटकों में कीर्ति स्तंभ लेख के अनुसार किस भाषा का प्रयोग किया गया है? तो दोस्तों उसमें मेवाड़ी भाषा का प्रयोग किया गया है। A number option right answer. Next, Parshvanath चरित्र ग्रंथ के रचयिता हैं तो कौन है? वो है दोस्तों श्रीधर। कौन है दोस्तों ग्रंथ के रचयिता? वो है श्रीधर, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें जोधपुर के महाराजा मानसिंह के काव्य गुरु थे। कौन थे दोस्तों? जोधपुर के महाराजा मानसिंह के काव्य गुरु। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बांकीदास, ठीक है। तो इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए इसमें जोधराज का हमीर रासो महाकाव्य, शंकर राव का भीम विलास काव्य, अली बख्शी ख्याल आदि की रचना किस बोली में की गई है? दोस्तों जोधराज का हमीर रासो महाकाव्य, शंकर राव का भीम विलास काव्य, अली बख्शी ख्याल आदि की रचना है वो कौन सी बोली में की गई है? तो वो की गई है दोस्तों अहीरवाटी बोली में, ठीक है। बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, महाराजा प्रताप सिंह द्वारा लिखित ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ निम्नलिखित में से शामिल नहीं है? तो देखिए यहाँ पे महाराजा प्रताप सिंह द्वारा लिखित ग्रंथों में से कौन सा एक ग्रंथ इसमें शामिल नहीं है? तो वो है दोस्तों सूरसती, ठीक है। सूरसती ग्रंथ है ये दोस्तों इनके द्वारा नहीं लिखा गया था। किसके द्वारा? महाराजा प्रताप सिंह के द्वारा। देखिए प्रताप सिंह के द्वारा ग्रंथ कौन कौन से लिखे गए थे? तो नीति मंजरी, रंग चौपड़ और वैराग्य मंजरी, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है D number option. Next question है, निम्न में से कौन सा ग्रंथ शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा लिखित नहीं है? तो दोस्तों मंडन द्वारा कौन सा ग्रंथ नहीं लिखा गया है वो अपने को यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, प्रसाद मंडन, रूप मंडन और वास्तुसार मंडन, ये तीनों पुस्तकें दोस्तों मंडन के द्वारा रचित है, लेकिन कला मंडन है ये मंडन के द्वारा रचित नहीं है, इसलिए C number option right answer. Next है, आगे देखिए दोस्तों, इसमें क्या पूछा गया है कि शिव, सॉरी, केशवदास गार्डन है, ठीक है। केशवदास गार्डन किस शासक के दरबारी कवि थे? केशवदास गार्डन किस शासक के दरबारी कवि थे? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जोधपुर महाराजा गज सिंह प्रथम का दरबारी था, ठीक है, केशवदास गार्डन। और इन्होंने दोस्तों पुस्तक लिखी थी, एक तो गुण रूपक और एक अमर सिंह रादुहा और एक है दोस्तों विवेक वार्ता। ये तीन पुस्तकें लिखी थी दोस्तों केशवदास गार्डन ने, और ये महाराजा जोधपुर महाराजा गज सिंह प्रथम के दरबारी थे। तो इसमें C number option right answer. Next है, आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है। इसमें देखिए निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? तो असंगत कौन सा है? इसमें देखिए एक तरफ संगीत ग्रंथ है, दूसरी तरफ रचनाकार है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नाट्य शास्त्र संगीत ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो भरत मुनि है। सूड प्रबंध के रचयिता कौन है? तो महाराणा कुंभा है। और चंद्र प्रकाश के रचयिता है दोस्तों राजा भोज। यहाँ पे दे रखा है संगीत दर्पण भाव भट्ट, तो दोस्तों ये गलत हो जाएगा। देखिए संगीत दर्पण के रचयिता है दामोदर मिश्र। कौन है? दामोदर मिश्र, ठीक है। और दोस्तों संगीत राज ग्रंथ के रचयिता हैं वो दोस्तों महाराणा कुंभा है, ठीक है। यहाँ पे संगीत दर्पण का पूछा है, इसलिए अपना यहाँ पे असंगत है। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित लेखकों लेखकों में से कौन ए हिस्ट्री ऑफ राजस्थान के लेखक हैं? तो दोस्तों ए हिस्ट्री ऑफ राजस्थान के लेखक हैं वो कौन है? तो उनका नाम है दोस्तों रीमा हुजा। क्या नाम है? रीमा हुजा। ये दोस्तों ए हिस्ट्री ऑफ राजस्थान पुस्तक के रचयिता है, ठीक है। नेक्स्ट है, आगे देखिए, दी अर्ली चौहान डायनेस्टीज राजस्थान के किस प्रमुख इतिहासकार की रचना है? The early Chauhan dynasties Rajasthan के किस प्रमुख इतिहासकार की रचना है? तो ये दोस्तों रचना है डॉक्टर दशरथ शर्मा की ये रचना है, ठीक है। किसकी रचना है? डॉक्टर दशरथ शर्मा की दोस्तों ये रचना है। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, सत्रहवीं शताब्दी की रचना राज प्रशस्ति महाकाव्य के रचयिता थे। तो राज प्रशस्ति महाकाव्य के रचयिता कौन थे? तो उनका नाम था दोस्तों रणछोड़ भट्ट, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, धरती धोरारी राजस्थानी कविता के लेखक हैं। धरती धोरारी राजस्थानी कविता के लेखक हैं, तो वो कौन है? वो है दोस्तों कन्हैयालाल सेठिया। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अट्ठारह नंबर का प्रश्न है, रणथंभौर के चौहान शासकों का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है?
रणथंभौर के चौहान शासकों का ग्रंथ है वो दोस्तों हमीर महाकाव्य में मिलता है और इस पुस्तक के रचयिता रचयिता थे नयन चंद्र सूरी। ठीक है, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न, जालोर दुर्ग में वीर कानड़देव सोनगरा और उसके पुत्र वीरमदेव तथा अलाउद्दीन खिलजी के मध्य सन ग्यारह सॉरी सन तेरह सौ ग्यारह तेरह सौ बारह में हुए युद्ध का वर्णन प्रसिद्ध ग्रंथ कानड़दे प्रबंध में किया गया है। इस ग्रंथ के रचना इस ग्रंथ की रचना किसने की थी? दोस्तों अब यहाँ पे देखिए कितना बड़ा प्रश्न है वो घुमा के पूछा गया है। सीधा सा ऐसे भी पूछ सकता था कि कानड़दे प्रबंध ग्रंथ के रचयिता कौन थे। तो दोस्तों यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है कवि पद्मनाभ। बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस साहित्यकार ने सन 1955 में चौपासनी जोधपुर में राजस्थानी शोध संस्थान की स्थापना की? 1955 में चौपासनी जोधपुर में राजस्थानी शोध संस्थान की स्थापना की, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है doctor Narayan Singh Bhati. B number का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वेली कृष्ण रुक्मणी री के लेखक है। वेली कृष्ण रुक्मणी री का लेखक के लेखक है तो वो कौन है? तो वो है दोस्तों पृथ्वीराज राठौड़। कौन है? पृथ्वीराज राठौड़। तो इसमें दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है, प्रेम और श्रृंगार का रस, ठीक है, प्रेम और श्रृंगार का रस लोक काव्य ढोला मारू रा दूहा के रचयिता कौन है? तो दोस्तों ढोला मारू रा दूहा दोस्तों इस ग्रंथ के रचनाकार हैं कवि Kallol. D number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंबिका दत्त व्यास द्वारा रचित राजस्थान का पहला हिंदी उपन्यास अबलाओं का इंसाफ कब प्रकाशित हुआ? अंबिका दत्त व्यास द्वारा रचित राजस्थान का पहला हिंदी उपन्यास अबलाओं का इंसाफ कब प्रकाशित हुआ? ये प्रकाशित हुआ दोस्तों कब? तो 1927 में प्रकाशित हुआ था ये। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, अनौपचारिका 1978 पत्रिका की शुरुआत किसने की? तो दोस्तों अनौपचारिका पत्रिका की शुरुआत है वो किसने की थी? तो ये की थी दोस्तों रमेश थानवी ने। रमेश थानवी ने दोस्तों अनौपचारिका पत्रिका की शुरुआत की थी। B number option right answer. Next है, मारवाड़ी के साहित्यिक रूप को क्या कहा जाता है? मारवाड़ी के साहित्यिक रूप को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों डिंगल। क्या कहा जाता है? डिंगल। ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थानी साहित्य की रचना अचलदास खींचीरी वचनिका के लेखक कौन है?
राजस्थानी साहित्य की रचना अचलदास खींची वचनिका के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों शिवदास गार्डन। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दुरसा आडा किस शासक के दरबारी कवि थे? दुरसा आडा किस शासक के दरबारी कवि थे? तो दोस्तों ये कौन से दरबारी कवि थे, सॉरी किस शासक के दरबारी कवि थे दुरसा आडा? तो वो थे दोस्तों महाराजा राज सिंह के दरबारी कवि थे दुस्सा आडा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बी नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, लोक कथाओं पर आधारित मारो बदलो तीड़ो राव नामक उपन्यास के रचयिता है। मारो बदलो और तीड़ो राव इस उपन्यास के रचनाकार हैं वो कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें विजयदान देथा। ठीक है, विजयदान देथा की दोस्तों ये पुस्तक है दोनों के दोनों। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए A number option right answer. देखिए मैं आपको और पुस्तक के नाम बता देता हूँ विजयदान देथा की। देखिए बातारी फुलवारी, ठीक है, तीड़ो राव, मारो बदलो, हिटलर, ये पुस्तक है, ये दोस्तों किसकी है? तो ये विजयदान देथा की पुस्तक है। आगे देखिए, भारत के प्राचीन राजवंश व राजा भोज कृतियों के उपन रचनाकार हैं। भारत के प्राचीन राजवंश व राजा भोज कृतियों के रचनाकार कौन हैं? तो वो हैं दोस्तों विश्वेश्वर नाथ, ठीक है, विश्वेश्वर विश्वेश्वर नाथ रेऊ द्वारा ये दोस्तों पुस्तकें लिखी गई थी। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, उडीक पुराण के लेखक कौन है? तो दोस्तों उडीक पुराण पुराण के जो लेखक हैं वो कौन है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें चंद्र प्रकाश देवल। चंद्र प्रकाश देवल के द्वारा ये पुस्तकें हैं, ये लिखी गई थी उडीक पुराण। ठीक है, B C number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, एक लिंग जी की नाथ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? एक लिंग जी की नाथ प्रशस्ति के रचयिता है वो कौन थे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आम्र कवि। ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मेरुतुंग ने 1304 ईस्वी में कौन से ग्रंथ की रचयिता रचना की थी? मेरुतुंग ने 1304 ईस्वी में कौन से ग्रंथ की रचना की थी? तो उस ग्रंथ का नाम था दोस्तों प्रबंध चिंतामणि। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज विजय किसकी रचना है? पृथ्वीराज विजय किसकी रचना है? तो ये दोस्तों जयानक की रचना है, जयानक भट्ट की रचना है पृथ्वीराज विजय। ठीक है, नेक्स्ट है, राजस्थान का कालिदास किसे कहा जाता है? तो दोस्तों राजस्थान का कालिदास है ये किसे कहा जाता है? तो महाकवि माघ, महाकवि माघ को दोस्तों राजस्थान का कालिदास कहा जाता है। ठीक है, C number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, वैदिक मंत्रालय नामक प्रिंटिंग प्रेस कहाँ लगाई गई थी? ठीक है, वैदिक मंत्रालय नामक प्रिंटिंग प्रेस कहाँ लगाई गई थी? ये लगाई गई थी दोस्तों अजमेर में। B number option right answer. Next question है, आगे देखिए, कवि दुरसा आडा ने किस कृति को पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण कहा है? तो दोस्तों कवि दुरसा आडा ने किस कृति को पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण कहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है वेली कृष्ण रुक्मणी री। वेली कृष्ण रुक्मणी री ग्रंथ के दोस्तों रचयिता कौन है? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा, पृथ्वीराज। ठीक है, और इस ग्रंथ को दोस्तों दुरसा आडा ने पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण कहा है। तो इसका right answer C number option right answer. Next है, कवि सूर्यमल मिश्र ने अपनी पुस्तक वीर सतसई किस भाषा में लिखी? तो वीर सतसई पुस्तक है वो दोस्तों डिंगल भाषा में लिखी गई थी। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कायम रो रासो के का रचयिता कौन था? कायम खारो रासो, ठीक है, कायम खारो रासो, तो इस ग्रंथ के रचयिता हैं वो कौन है? वो है दोस्तों इसमें जान कवि। बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, गीत गोविंद की रसिक प्रिया नामक टीका किसके द्वारा रचित करती है? गीत गोविंद की रसिक प्रिया नामक टीका किसके द्वारा रचित करती है? तो ये कृति है दोस्तों किसके द्वारा रचित? तो ये महाराणा कुंभा के द्वारा रचित कृति है। D number option right answer. Next है, पृथ्वीराज रासो के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति कहाँ से हुई? तो राजपूतों की उत्पत्ति है वो दोस्तों अग्निकुंड से हुई थी, पृथ्वीराज रासो यानी कि चंद्रबरदाई के अनुसार। ए नंबर का option right answer. Aaradhya RAS academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।